हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा और अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत भारतीय इतिहास के आधुनिक भारत के क्वेश्चन का रिवीजन करवाया जा रहा है ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं आधुनिक भारत के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है सुभाष चंद्र बोस और आज़ाद हिंद फौज। इससे रिलेटेड हम लोग फैक्ट देखते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा में के कटक में हुआ था। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी और वर्ष 1920 में वो भारतीय नागरिक सेवा आई सी एस में उत्तीर्ण हुए। वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस एवं उन्नीस सौ उनचालीस के बाद उन्होंने इस पद से त्यागपत्र दे दिया। कांग्रेस के अध्यक्ष बने। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र देकर फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की तथा वर्ष 1942 में जर्मनी चले गए। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ तैंतालीस में आज़ाद हिंद फौज की कमान संभाला। प्राय उन्हें नेताजी के नाम से स्मरण किया जाता है। सुभाष चंद्र बोस को वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के बाद गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा शांति निकेतन में देश नायक की उपाधि से सम्मानित किया गया था। महात्मा गांधी ने उन्हें देशभक्तों का देशभक्त कहा। सुभाष चंद्र बोस 3 अप्रैल 1941 को जर्मनी पहुंचे। छह माह बाद जर्मन विदेश मंत्रालय की सहायता से उन्होंने द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया, जहां वे आज़ादी के पक्ष में में पर्चे छपवाते थे, जहां भाषण देते थे। वर्ष 1941 के अंत तक जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर ने निर्वासित आज़ाद हिंद सरकार को मान्यता दे दी और सुभाष चंद्र बोस को आज़ादी की लड़ाई हेतु सेना गठित करने की सहमति प्रदान कर दी। वर्ष 1942 में सुभाष चंद्र बोस ने उत्तरी अफ्रीका में रोमेल में पकड़े गए भारतीय युद्धबंदियों को भर्ती कर दस हजार सैनिकों का दल गठित किया गया। इसे ही द फ्री इंडियन लीगल कहा गया। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना मूलतः कैप्टन मोहन सिंह ने की थी। वे ब्रिटिश भारतीय सेना के अफसर थे। जब ब्रिटिश सेना पीछे हट रही थी तब मोहन सिंह जापानियों के साथ हो गए थे। जापानियों ने जब भारतीय सैनिकों को मोहन सिंह को सुपुर्द कर दिया तो वह उन लोगों को आज़ाद हिंद फौज में भर्ती करने लगे। नेक्स्ट है, दिसंबर 1941 में उत्तरी मलय के जंगलों में कैप्टन मोहन सिंह के नेतृत्व वाली पंजाब रेजिमेंट की टुकड़ी जापानी सेना से पराजित हुई। इस टुकड़ी के अंग्रेज lieutenant colonel L V Vincent Patrick Japan के युद्धबंदी हुए, किंतु बैंकॉक निवासी भारतीय सिख ज्ञानी प्रीतम सिंह के जिम्मेदार ले, लेने पर कैप्टन मोहन सिंह और अन्य भारतीय सैनिक को युद्धबंदी के बजाय जापान के मित्र का दर्जा दिया गया। नेक्स्ट है, जापान के मेजर आई आईवाची फुजिवारा और ज्ञानी प्रीतम सिंह ने कैप्टन मोहन सिंह को इंडियन नेशनल आर्मी का नेतृत्व करने के लिए उत्साहित किया। दिसंबर 1941 के अंत में कैप्टन मोहन सिंह इसके लिए सहमत हो गए। फरवरी मार्च 1942 में मोहन सिंह के नेतृत्व में इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया गया।
जिसमें जापान के मलय अभियान के तहत पराजित ब्रिटिश सेना के भारतीय सैनिकों को शामिल किया गया था। स्पष्ट है कि आईएनए के विचार सूत्र ज्ञानी प्रीतम सिंह फुजिवारा ने दिया, जबकि कैप्टन मोहन सिंह ने उसे प्रथम नेतृत्व प्रदान करने का साहसिक कार्य किया। आज़ाद हिंद फौज की पहली डिवीज़न का औपचारिक गठन सितंबर 1942 को हुआ और कैप्टन मोहन सिंह इसके प्रथम सेनापति बने। नेक्स्ट है, चार जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज के कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार आज़ाद हिंद सरकार की गठन किया। आज़ाद हिंद फौज का गठन 4 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में किया गया था। फौज का गठन सिंगापुर द्वीप पर किया गया था, किंतु तब सिंगापुर द्वीप ब्रिटिश मलय का अंग था। ब्रिटिश मलय में शामिल तीन भाग थे, फेडरेशन मलय, अनफेडरेशन मलय और स्टेटस सेटलमेंट। तृतीय यानी स्टेटस सेटलमेंट के अंतर्गत चार अलग अलग क्षेत्र को जोड़ा गया था, जो इस प्रकार है। पहला, मलक्का वर्तमान में मलेशिया का एक राज्य है। डेडिंग वर्तमान में मलेशिया के पेराक राज्य का एक जिला है। पेनांग वर्तमान में मलेशिया का एक राज्य है। सिंगापुर अगस्त उन्नीस में स्वतंत्रता की घोषणा की। 16 सितंबर उन्नीस को मलेशिया का अंग बना। 9 अगस्त 1965 को मलेशिया की संसद का एक प्रस्ताव द्वारा मलेशिया संघ के से अलग कर दिया गया। इसी दिन से स्वतंत्र देश बना। स्पष्ट है कि जब सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज का गठन हुआ, तब मलाया का वह हिस्सा था। नेक्स्ट है, सिंगापुर तत्कालिक मलय में अपने सैनिकों का आह्वान करते हुए सुभाष चंद्र बोस से कहा था, बहुत त्याग किया, किंतु अब प्राणों की आहुति देना शेष है। आज़ादी को आज हम अपने शीश फल चढ़ा देने वाले पागल पुजारी की आवश्यकता है, जो अपना सिर कटाकर स्वाधीनता की देवी को भेंट चढ़ा दे। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। यह आज़ाद हिंद फौज का नमस्कार का ढंग था और आज यह सारे देश का नारा हो गया है। नेक्स्ट है, आज़ाद हिंद फौज दिवस 12 नवंबर 1945 को मनाया गया था, जबकि 5 नवंबर से 11 नवंबर 1945 तक आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों आर के सहगल, शाह नवाज़ और गुरुबख्श सिंह ढिल्लन पर लाल किले के मुकदमे का मुकदमा चलाया गया था। आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों एवं अधिकारियों का गिरफ़्तार कर ब्रिटिश सरकार ने नवंबर 1945 में दिल्ली के लाल किले में उन पर मुकदमा चलाया। इनमें तीन आयुक्तों प्रेम सहगल, गुरुबख्श सिंह एवं शाहनवाज को फांसी की सजा और राशिद अली को सात वर्ष का कारावास का दंड दिया गया। इसके बचाव के लिए कांग्रेस ने आज़ाद हिंद फौज बचाव समिति का गठन किया।
जिसमें भूला भाई देसाई के नेतृत्व में तेज बहादुर सप्रू, कैलाशनाथ काटजू, अरुणा आसफ अली और जवाहरलाल नेहरू प्रमुख वकील थे। सरकार के निर्णय के विरुद्ध पूरे देश में तेज प्रतिक्रिया हुई। अतः अंत में विवश होकर वायसराय लॉर्ड वेवेल ने अपने विशेषाधिकार का प्रयोग करते हुए मृत्युदंड की सजा को माफ कर दिया। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत में नाजीवाद, फांसीवाद और साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित रुख के कारण जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध में अपनी योजना के पक्ष में इलाहाबाद में हुई कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक की में बहुमत प्राप्त किया। अब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म जिस नगर में हुआ था वह है कटक। इसकी व्याख्या है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की और वर्ष 1920 में वो भारतीय नागरिक सेवा आईसीएस में उत्तीर्ण हुए। उन्नीस सौ अड़तीस में हरिपुरा एवं उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरा के कांग्रेस के अध्यक्ष बने। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्याग पत्र देकर फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की तथा वर्ष 1941 में जर्मनी चले गए। उन्होंने वर्ष 1943 में आज़ाद हिंद फौज का कमान संभाली। प्रायः इन्हें नेताजी के नाम से स्मरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस का, कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किस वर्ष की थी? तो उन्नीस सौ उनचालीस में। नेक्स्ट है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? तो सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट है, आईएनएस मानसिक पुत्र था, तो इसका आंसर होगा ज्ञानी प्रीतम सिंह का और मेजर आईवीची फुवारा का। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आईएनएस किनके दिमाग की उपज थी और किसने इसकी स्थापना की? तो मोहन सिंह। नेक्स्ट है, आज़ाद हिंद फौज का विचार किसने सुझाया? तो मोहन सिंह। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1942 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति था तो मोहन सिंह। नेक्स्ट है, आज़ाद हिंद सरकार का निर्माण की घोषणा की गई तो 21 अक्टूबर 1943 को। इसकी व्याख्या है, 4 जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज का कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन किया। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना की घोषणा की थी 21 अक्टूबर 1943 को। नेक्स्ट उन्नीस सौ तैंतालीस में आज़ाद हिंद फौज की अस्तित्व आई थी तो तत्कालीन मलय में आई थी। नेक्स्ट है, किस भारतीय क्रांतिकारी ने सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी का गठन के सक्रिय सहयोग दिया था? तो रास बिहारी बोस ने दिया था।
इसकी व्याख्या देखिए, सुभाष चंद्र बोस जून 1943 में टोक्यो पहुँचे और उसके तुरंत बाद रास बिहारी बोस ने सुभाष चंद्र बोस के पक्ष में भारतीय स्वतंत्रता लीग की अध्यक्षता का के पद से त्याग पत्र दे दिया। सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज का प्रधान कार्यालय कहाँ स्थित था? तो रंगून में। नेक्स्ट है, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? तो सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस से जुड़े कौन आईएनएस आंदोलन से जुड़े रहे? तो इसका आंसर होगा शीलभद्र याजी। नेक्स्ट है, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने the free the free Indian legal legion नामक सेना बनाई? तो सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी। नेक्स्ट है, इनमें से किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की? तो सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? तो यह रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था। नेक्स्ट है, जय हिंद किसका नारा है? तो सुभाष चंद्र बोस का नारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया गया था? तो 12 नवंबर 1945 को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज किस सैनिक को सात वर्ष की कारावास का दंड दिया गया? तो राशिद अली। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से आज़ाद हिंद फौज किस अधिकारी ने लाल किले पर जला चलाए गए मुकदमे का सामना नहीं किया? तो मोहन सिंह ने नहीं किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 1945 में आज़ाद हिंद फौज की ओर से लाल किले के मुकदमे पर में पैरवी कर रहे वकीलों की अध्यक्षता की थी? तो इसका आंसर होगा भूलाभाई देसाई ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आईएनए मुकदमे के वकील थे? तो भूलाभाई देसाई। नेक्स्ट है, दिल्ली के लाल किले में प्रसिद्ध आज़ाद हिंद फौज का पर अभियोग चलाया गया, तो ये वर्ष 1945 में। नेक्स्ट है, वर्ष 1945 की प्रमुख घटना निम्नलिखित थी। तो वेवेल योजना 14 जून 1945, शिमला सम्मेलन 25 जून से 14 जुलाई 1945, नौसेना विद्रोह 18 से 23 फरवरी 1946, आज़ाद हिंद फौज मुकदमा नवंबर 1945। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.